लेकिन Paytm पर फोकस करते हैं। यहाँ पर अब तक हमने आपको बताया कि क्या कुछ हुआ है, सारी डिटेल रखी, लेकिन कब कब आरबीआई का Paytm और उसकी सब्सिडरीज पर एक्शन देखने को मिला है, क्या हुआ है इसका, इन सब चीजों का शेयर पर असर, इसकी पूरी टाइमलाइन के साथ पूरी डिटेल्स लेकर वरुण हमारे साथ जुड़ चुके हैं। वरुण, जरा बताइए कि हम्म। इससे पहले और क्या-क्या एक्शन दिखे हैं और तब कैसा इंपैक्ट था?
डेफिनेटली तो आ, हमने देखा था कि 2016 के आसपास मेरे ख्याल से वो जो डिमोनेटाइजेशन आया था उसके बाद एकाएक Paytm जो है वो चर्चा में आ गया था। लेकिन उसके बाद भी अगर आप देखेंगे तो लगातार अगर ये देखें इस कंपनी को तो ये आरबीआई के नज़रों में रहा है और लगातार इस पर एक्शन हुआ है। जो रिसेंट एक्शन है जहाँ पे आरबीआई ने पे, Paytm का जो पेमेंट बैंक है उसके नए ग्राहक जोड़ने पर रोक लगा दी। एक मार्च से जो नए डिपॉजिट और सेवाएँ हैं, टॉपअप सेवाएँ, वो Paytm bank जो है वो नहीं दे पाएगा। ये सबसे बड़ी खबर थी। Paytm का खुद का कहना है कि इस कदम से इनके एबिटा पे करीब करीब 300 से 500 करोड़ रुपए के आसपास का इम्पैक्ट जो है वो देखने मिल सकता है। दूसरे बैंकों के साथ ये बातचीत कर रहे हैं अपनी सेवाएं बढ़ाने के लिए। इसके पहले अगर आप देखेंगे तो मार्च 2022 ये वो समय था जब आरबीआई ने इस कंपनी पे नए ग्राहक जोड़ने पे रोक लगाई थी। उसके बाद इन्होंने बार बार अप्लाई किया लेकिन वो एप्लीकेशन इनकी पास नहीं हो पाई। अक्टूबर 2023 में अगर आप देखेंगे तो पेमेंट payment bank जो है इन पे आरबीआई ने करीब करीब साढ़े पाँच करोड़ रुपए के आसपास का जुर्माना भी लगाया था। काफ़ी सारी गड़बड़ियां पाई गई थी। इसके पहले भी अक्टूबर 2021 में paytm payment bank जो है उस पर आरबीआई ने एक करोड़ रुपए के आसपास का जुर्माना लगाया था। जो लाइसेंस की गाइडलाइंस है उसका पालन इन्होंने नहीं किया। साइबर सिक्योरिटी में जो घटना हो रही थी उसका इन्होंने सही समय पे डिस्क्लोजर नहीं दिया। इस तरह के आरोप जो है इस कंपनी पे लगातार लगते रहे हैं और इसके लिए आपने देखा इस बार भी इस कंपनी का लाइसेंस जो है वो ऑलमोस्ट इसी कारण से गया है। मार्केट शेयर करीब 70 परसेंट के आसपास का है और ज़्यादातर ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे इस कंपनी के मार्केट मार्केट जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो रहते हैं, जहाँ से कमाई करते हैं। और सिर्फ आरबीआई नहीं बल्कि बड़े निवेशक भी लगातार बेचते जा रहे हैं। अलीबाबा आपको याद होगा 2023 में 2.14 करोड़ शेयर बेचे थे। वॉरेन बफेट ने भी अपना इन्वेस्टमेंट जो है घाटे में ही लेकिन Paytm में निकाल दिया। तो कहीं ना कहीं इन्वेस्टर्स को बड़ा नुकसान हुआ है और आरबीआई के नज़रों में लगातार रहा है, लगातार फाइन लगे हैं और अब तो बिजनेस भी गया।
हम्म, बिजनेस भी यहाँ पर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। बहुत सारी दिक्कतें ऑफ कोर्स हमने देखी हैं कि यहाँ पर आती हुई नजर आ रही है।